दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के ऊपर Xiaomi का miui 13 है और आपका डिवाइस काफ़ी ज़्यादा लैग कर रहा है, बहुत ज़्यादा अटक रहा है, एप्लीकेशंस भी आपकी ठीक से वर्क नहीं कर रही है, फ़ोन बहुत ज़्यादा स्लो हो चुका है, तो miui 13 के काफ़ी सारे डिवाइसेस के अंदर ये प्रॉब्लम है। स्पेशली जो बजट डिवाइसेस हैं, लो एंड डिवाइसेस हैं, दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार वाले, उनके अंदर ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा है। तो आज के वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स बता रहा हूँ जिनको यूज़ करके आप अपने MIUI 13 Android 12 के ऊपर, Xiaomi, Redmi या फिर Poco के फ़ोन के ऊपर ये जो प्रॉब्लम आ रही है लैग होने वाली ही, उसको आप फिक्स कर सकते हैं और अपने हैंग प्रॉब्लम को फिक्स करके आप अपने फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा स्मूथ बना सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको बस वीडियो को पूरा देखना है। एंड गाइज़, अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं करके रखा अभी तक हमारे चैनल को, तो सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर देना है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि अभी आप देख सकते हो, यहाँ पे जो है इस फ़ोन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा लैग वाली प्रॉब्लम है और इवन जब मैं अपने पेज को चेंज करता हूँ तो भी यहाँ पे जो एनिमेशंस हैं वो काफ़ी स्लो होते हैं, काफ़ी ज़्यादा लैगी फील होता है डिवाइस हमारा। तो इसको फिक्स करने के लिए गाइस जो सबसे पहला काम आपको करना है वो आपको system launcher के कैश डेटा को क्लियर करना है। इसके लिए आपको सेटिंग्स के अंदर ऐप्स वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मैनेज ऐप्स का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर आप टैप करेंगे और यहाँ पे जब आप नीचे जाएंगे तो आपको system launcher लिखा हुआ एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इस पे आप टैप करेंगे और नीचे में है यहाँ पे क्लियर डेटा का ऑप्शन। सिंपल सा आपको इस पे टैप करना है और क्लियर कैश का एक ऑप्शन आएगा आपके सामने। क्लियर ऑल डेटा आपको नहीं करना है, क्लियर कैश करना है और यहाँ से system launcher के कैश डेटा को आप क्लियर कर सकते हैं, जिससे क्या होता है कि आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको फील होगा। कभी-कभी system launcher के कैश डेटा के अंदर बग्स आ जाते हैं, जिसकी वजह से जो system launcher है ठीक से वर्क नहीं कर पाता है और आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा लैग करता है। तो उसको आप यहाँ से फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद जो स्टेप नंबर टू हो जाता है, यहाँ पे आपको सबसे पहले नेक्स्ट काम करना है कि आपको आपके फ़ोन के ऊपर डेवलपर ऑप्शंस को ऑन करना है और जो आपको एनिमेशंस के अंदर लैग आ रही है वो हम लोग यहाँ से काफ़ी आसानी से फिक्स कर सकते हैं इसको। तो इसके लिए आपको सेटिंग्स के अंदर जाना है, अबाउट फ़ोन वाले ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है, ओपन करना है। इसके बाद MIUI के वर्जन के ऊपर आपको सात से आठ बार लगातार टैप करना है और यहाँ से आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाता है अगर आपने पहले से नहीं करके रखा। इसके बाद आपको सेटिंग्स के अंदर नीचे जाना है, एडिशनल सेटिंग्स पे टैप करना है, यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाता है। इस पे टैप करके आप इस वाले पेज के ऊपर आ जाते हैं गाइस और यहाँ पे आपको नीचे स्लाइड करते जाना है और नीचे में आपको एनिमेशन से रिलेटेड ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो तीन ऑप्शन है, window animation, transition animation and animated duration. सारे अभी वन पे सेट है, इन सबको हमको यहाँ से ऑफ कर देना है।
तो इससे क्या होता है गाइज़, आपने जो यूजलेस एप्लीकेशंस के एनिमेशंस हैं, जब आप पेज चेंज करते हैं, जो भी एनिमेशन आपको आते हैं उनको आप यहाँ से बंद कर सकते हो। एनिमेशन का कोई काम नहीं होता है, सिंपल सा आपके फ़ोन को और ज़्यादा वो लैगी फील करवाते हैं, तो आपको आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे स्मूथ लगेगा चलाने में। दोस्तों इसके बाद जो आपको नेक्स्ट काम कर लेना है, इसके लिए आपको फिर से जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे जो बैटरी वाला ऑप्शन है आपको इसके ऊपर टैप करना है। तो बैटरी वाले पेज के ऊपर गाइज़ अगर आपके सामने ये ऑप्शन आ रहा है फिक्स बैटरी इश्यूज़ का, तो सिंपल से आप उस पर टैप करेंगे और जो भी प्रोसेस है ऑन स्क्रीन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करके बैटरी इश्यूज़ जो हैं उनको आपको यहाँ से फिक्स कर देना है। उसके बाद जब वापस से आप इस पेज पे आएंगे वो वाला प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद, तो यहाँ पे आपको ऑप्टिमाइज़ करके एक मैसेज आएगा जिस पे आपको टैप करना है और अपने बैटरी को ऑप्टिमाइज़ कर लेना है, बैटरी के सारे सेटिंग्स को। इससे भी आपको फ़ोन के अंदर जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी मिल पाती है। अब गाइस जो नेक्स्ट स्टेप है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसके लिए फिर से आपको जाना है एडिशनल सेटिंग्स के अंदर और डेवलपर ऑप्शंस आपको ओपन करना है। और इस स्टेप में गाइस आप बेसिकली आपके जो एप्लीकेशंस के अंदर लैग आ रहे होते हैं उनको आप फिक्स कर सकते हैं। तो जब आप जाएंगे यहाँ पे डेवलपर ऑप्शंस के अंदर, तो यहाँ पे आपको नीचे जाना है। नीचे में आपको एक काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन मिलता है जिसका नाम है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। तो आपको इस वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करना है। ये स्टैंडर्ड लिमिट पे सेट होता है, इसको आपको एटमोस्ट फोर प्रोसेस पे सेट कर देना है। दोस्तों इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन के बैकग्राउंड के अंदर चार एप्लीकेशंस रन कर पाएंगे, बाकी सारे जो बैकग्राउंड में है वो रैम के ऊपर लोड होके नहीं रहेंगे। बैकग्राउंड में तो ओपन होंगे लेकिन वो रैम के ऊपर लोडेड नहीं रहेंगे। जो रिसेंट चार एप्लीकेशंस हैं सिर्फ वही रैम के ऊपर लोड होके रहते हैं और प्रोसेसर के ऊपर लोड होकर के रहते हैं। तो इससे आपको फ़ोन के अंदर काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल पाती है। आपका जो रैम है और आपका प्रोसेसर है वो फ्री रहता है और आपको आपके फ़ोन के अंदर काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल पाती है। दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट काम आपको करना है वो आपको जाना है आपके फ़ोन के सिक्योरिटी वाले एप्लीकेशन के अंदर और यहाँ पे आपको ऊपर में एक ऑप्टिमाइज़ लिखा हुआ बटन दिख रहा होगा। सिंपल से आपको इसके ऊपर टैप करना है और यहाँ से अपने फ़ोन को आपको ऑप्टिमाइज़ कर देना है। ये एप्लीकेशन गाइज आपके कैश डेटास को क्लियर करता है। जितने भी एप्लीकेशन के अंदर कैश डेटा होते हैं उनमें से जो इंपॉर्टेंट वाले कैश फाइल्स होते हैं जिनमें बग्स होता है उसको ये क्लियर करता है और इससे भी आपको फ़ोन की परफॉर्मेंस में इम्प्रूवमेंट देखने के लिए मिलती है। तो दिन में एक बार आप इस वाले प्रोसेस को ज़रूर से कर लें, ऑप्टिमाइज़ करना है सिंपल सा। अब इसके अलावा गाइस कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो आपको ये चीज़ चेक कर लेनी है कि आपके फ़ोन के ऊपर जो स्टोरेज है कम से कम ट्वेंटी जी बी आपका स्टोरेज खाली होना चाहिए, फ्री होना चाहिए। इसके अलावा गाइस जो भी लेटेस्ट अपडेट है उसको आप डेफिनेटली कंप्लीट करके रखें। MIUI का जो लेटेस्ट वर्जन आता है उसके अंदर पुराने वर्जन्स के जो बग्स होते हैं वो फिक्स हो जाते हैं, तो आपको लेटेस्ट अपडेट्स हमेशा इंस्टॉल करके रखने हैं। तो वीडियो अगर आपके काम आया, हेल्पफुल लगा तो लाइक ज़रूर से करें वीडियो को। कुछ भी पूछना है कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, आप पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है इंस्टाग्राम का।
और साथ में गाइज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशंस को ऑल पे ज़रूर से सेट कीजिए ताकि आपको हमारे नए वीडियोस मिलते रहें। Thank you very much.